तो hello guys, this is Ankit, welcome back to my channel. भारतीय तटरक्षक बल इंडियन Coast Guard के अंदर एक वैकेंसी आती है Navik GD General Duty की। तो 2021 में इसका जो Selection Process है, चयन प्रक्रिया, वो पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। अब नई चयन प्रक्रिया है वो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, पहले जो इसका एग्जाम होता था ऑफलाइन होता था, जो एडमिट कार्ड्स आते थे वो हायर परसेंटेज वालों के आते थे, लेकिन जैसे double S S R M R में होता है ना, अब उसी तरीके से होगा। सभी के एडमिट कार्ड्स आएंगे, कितने भी परसेंटेज है मैटर नहीं करता है। हाँ, डबल एस एस आर में तो बोलते हैं हाँ सिक्सटी परसेंट होना चाहिए एग्रीगेट इन तीन सब्जेक्ट्स में, लेकिन यहाँ पर कोई भी परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं रखा गया है। कितने भी परसेंटेज हैं आपके, आप अप्लाई कर सकते हो और इसके लिए आपके एडमिट कार्ड्स भी जारी किए जाएंगे। तो पूरी तरीके से जो प्रक्रिया है वो चेंज हो चुकी है। Stage one, stage two, stage three, stage fourth में इसकी जो प्रक्रिया है, चयन प्रक्रिया, वो कंप्लीट होगी। तो इस वीडियो में Navik GD के बारे में कंप्लीट जानकारी हम लेने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। जीडी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में छोड़ देना। और हाँ, इसके नए सिलेबस भी चेंज हो चुका होगा पूरी तरीके से, तो इसके नए सिलेबस के हिसाब से मैं आपको वीडियोस भी दूंगा। अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो वीडियोज़ आपको काफ़ी हेल्प करेंगी। तो चैनल पर न्यू हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। देखो, अब Coast Guard, नाविक, डीबी, जीडी, यांत्रिक, इन सभी का जो एग्जाम है ऑनलाइन होगा, तो प्रैक्टिस सेट्स आपको ऑनलाइन लगाने पड़ेंगे। परीक्षा आप अगले तीन से चार दिन में, इस वीडियो के अपलोडिंग टाइम के तीन से चार दिन में यहाँ पे एयरफोर्स नेवी के लिए जो प्रैक्टिस सेट्स हैं, इसके अलावा नाविक, डीबी, जीडी, यांत्रिक, इन सभी के लिए प्रैक्टिस सेट्स अवेलेबल कराने वाला है। आपके लेटेस्ट पैटर्न पर जो भी आपका सिलेबस आया है, तो जैसे ही आ जाए इस परीक्षा पे आके वो टेस्ट आप जरूर लगाइएगा। टेस्ट लगाने के लिए परीक्षा ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन पे, परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर लो, नंबर डाल के रजिस्टर करके टेस्ट सेक्शन पे आ जाना। यहाँ पे आपको कोई भी अगर टेस्ट खरीदना है तो सौ पे क्लिक करना। सौ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे अनलॉक कोर्स के लिए मिनिमम दो सौ उन्यासी रुपये पे करने के लिए बोलेगा, क्लिक करना। यहाँ पे एक कोड का ऑप्शन आएगा, तो एक कोड मैं आपको देता हूँ, इंडियन वी फिफ्टी, अप्लाई करना। दो हज़ार बीस में ही ये कोड काम करेगा। तो अगर दो हज़ार बीस के बाद ये वीडियो देख रहे हो तो फिफ्टी की जगह पे फोर्टी रखना, तो मिनिमम आपको चालीस परसेंट डिस्काउंट, फिफ्टी रखोगे तो आपको पचास परसेंट का डिस्काउंट और कम से कम आपको एक सौ चालीस रुपये में टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी। तो परीक्षा ऐप की लिंक और ये कोड दोनों मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो गाइस, इंडियन Coast Guard की ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ मैं और यहाँ पे बात करेंगे Navik GD के बारे में इस वीडियो में। तो Navik GD के लिए Eligibility क्या चाहिए, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, सब कुछ अपडेट कर दिया गया है। तो इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करते हैं, कोई भी चीज़ आप मिस मत करिएगा। समझिए, सबसे पहले Eligibility समझ लीजिए। तो Eligibility के लिए Navik GD के लिए आपका जो एज है वो अठारह से बाईस साल के बीच में होना चाहिए, ठीक है। अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो तो पाँच साल का रिलैक्सेशन है, अठारह से सत्ताईस साल के बीच में अगर है तो आप एलिजिबल हो। अगर आप ओ बी सी कैटेगरी से हो तो तीन साल का रिलैक्सेशन है, मतलब अठारह से पच्चीस साल के बीच में अगर आपकी एज आती है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। अब बात करें अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो देखो इसके लिए Navik GD के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए with math and physics, twelfth pass होना चाहिए और ट्वेल्थ में जो आपके सब्जेक्ट्स हैं उनमें मैथ और फिजिक्स होना चाहिए।
परसेंटेज कितने हैं मैथ में, फिजिक्स में मैटर नहीं करता है, और ट्वेल्थ में कितने परसेंटेज है वो भी मैटर नहीं करता है। सिर्फ ट्वेल्थ पास होना चाहिए विथ मैथ एंड फिजिक्स, अगर इतना है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। नेक्स्ट देखते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर, जो कि नई चयन प्रक्रिया, नया Selection Process है, वो हम देखते हैं। तो the selection of recruits is based on the all India order of merit on their performance in stage first, second, third and fourth. चार स्टेज में इसकी जो प्रक्रिया होगी वो होगी और इसके बाद एक ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट बनेगी और इस तरीके से आज जो सिलेक्शन है वो होगा। तो अब चलते देखते हैं स्टेज वन में क्या होगा, स्टेज टू में क्या होगा, स्टेज थ्री में क्या होगा और स्टेज फोर्थ में क्या होगा। तो सबसे पहले स्टेज वन, स्टेज वन में आपका जो रिटर्न है वो रिटर्न एग्जामिनेशन होगा और ये ऑनलाइन होगा। अभी तक ऑफलाइन होता था लेकिन अब ऑनलाइन होगा। अब यहाँ पे देख लीजिए क्या है, Navik GD के लिए जो रिटर्न टेस्ट होगा वो दो सेक्शन में डिवाइड रहेगा, सेक्शन फर्स्ट और सेक्शन सेकंड। अब यहाँ पे पासिंग मार्क्स देख लीजिए, सेक्शन फर्स्ट में आपको तीस मार्क्स चाहिए चाहिए और सेक्शन सेकेंड में बीस मार्क्स और टोटल जो पासिंग मार्क्स है वो आपका पचास नंबर है you R, E W S और ओ बी एस के लिए। बाकी अगर आप S C S T category से हो तो देखो, एस सी एस टी के S C S T category से हो तो सत्ताईस नंबर आपको सेक्शन फर्स्ट में चाहिए, सत्रह नंबर सेक्शन सेकंड में चाहिए और टोटल जो ओवरऑल ओवरऑल है वो आपको चवालीस नंबर चाहिए, आप पास हो। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ याद रखना कि टोटल आपके मान लो चवालीस नंबर आ गए तो आप पास हो, लेकिन सेक्शनल कट ऑफ आपको भी क्लियर करनी पड़ेगी। यहाँ पे लिखा है passing section one as section second separately is compulsory, मतलब सेक्शन फर्स्ट में आपको अगर आप एस सी एस टी हो तो सत्ताईस नंबर लाने पड़ेंगे, आप जनरल से हो या फिर ई डब्ल्यू एस हो तो तीस नंबर आपको लाने ही पड़ेंगे। और सेक्शन अगर सेकंड की बात करें एस सी एस टी वाले सत्रह नंबर आपको चाहिए चाहिए। ऐसा नहीं कि इधर आपके अट्ठाईस आ गए इधर आपके सोलह आ गए तो टोटल तो आपके चवालीस हो गए तो आप फेल हो जाओगे। हर सेक्शन में जो यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ या पासिंग मार्क्स दी हुई है वो आपको उतनी क्लियर करनी पड़ेगी। समझ गए होंगे। चलो आगे देख लेते हैं सेक्शन फर्स्ट में क्या आएगा, सेक्शन सेकंड में क्या आएगा। तो देखो जो आपका पेपर है दो सेक्शन में डिवाइड होगा। सेक्शन वन में क्या होगा, सेक्शन वन में आपके जो मार्क्स होंगे वो सिक्सटी मार्क्स आपको दिए जाएंगे। जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे वो भी सिक्सटी होंगे, सिक्सटी क्वेश्चन सिक्सटी मार्क्स और टाइम है वो आपका है पैंतालीस मिनट। पैंतालीस मिनट में साठ क्वेश्चन आपको करने हैं ऑनलाइन, जिसके लिए आपको साठ मार्क्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। अब इसमें सब्जेक्ट्स क्या क्या हैं वो देख लीजिए ध्यान से। मैथ के बीस क्वेश्चन आएंगे, साइंस के दस क्वेश्चन, इंग्लिश के पंद्रह, रीजनिंग के दस और जीके के पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जो सिलेबस होगा वो गाइस होगा टेंथ के बेस पर। सेक्शन फर्स्ट में जो सिलेबस है वो टेंथ बेस आपका मैथ में बीस क्वेश्चन, साइंस में दस, इंग्लिश में पंद्रह, रीजनिंग में दस और जीके में पाँच। ठीक है, पासिंग मार्क्स मैंने आपको बताया था सेक्शन फर्स्ट में you R, E W S और ओ बी सी के लिए कितने मार्क्स चाहिए, तीस मार्क्स आपको सेक्शन फर्स्ट में लाने ही पड़ेंगे। अगर इससे एक भी नंबर कम होता है तो आप फेल हो जाओगे। एस सी एस टी के लिए केवल सत्ताईस मार्क्स चाहिए।
साठ में सत्ताईस। चलो आगे देखते हैं सेक्शन सेकेंड में क्या है। सेक्शन सेकेंड जो है इसमें केवल आपको पचास मार्क्स दिए जाएंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो भी पचास है और जो टाइम है वो आपको तीस मिनट दिया जाएगा। तीस मिनट में पचास क्वेश्चन, पचास नंबर। इसमें जो सब्जेक्ट्स हैं वो देख लीजिए। सब्जेक्ट्स हैं आपके मैथ और फिजिक्स, केवल सेक्शन सेकेंड में मैथ के पच्चीस क्वेश्चन, फिजिक्स के पच्चीस क्वेश्चन, और जो सिलेबस होगा वो आपका ट्वेल्थ में जो मैथ और फिजिक्स का सिलेबस है उसके हिसाब से आएगा। और पासिंग मार्क्स मैंने आपको ऊपर बताया था, बीस नंबर आपको चाहिए चाहिए O B C, you are और O W E W S के लिए, और एस सी एस टी के लिए केवल सत्रह नंबर चाहिए। सत्रह नंबर आप सत्रह नंबर आप अगर सेक्शन सेकेंड में लाते हो तो आप पास हो। कितने में? पचास में आपको सिर्फ सत्रह लाने हैं और इनके लिए पचास में सिर्फ बीस लाने हैं। और एक चीज़ मैंने ऊपर आपको बताई थी कि दोनों सेक्शन आपको क्लियर करे करने पड़ेंगे। पचास नंबर पासिंग मार्क्स है आपके सेक्शन फर्स्ट के लिए, और सेक, फिर सेक्शन फर्स्ट और सेक्शन सेकंड दोनों के लिए पचास नंबर है। सेक्शन फर्स्ट में तीस और सेक्शन सेकंड में बीस। वहीं बात करें अगर एस सी एस टी के लिए तो सेक्शन फर्स्ट और सेकंड टोटल आपके चवालीस नंबर आएंगे तो आप पास हो जाओगे। सेक्शनल आपको पास करना पड़ेगा, सत्ताईस इसमें लाने पड़ेंगे और सत्रह इसमें लाने पड़ेंगे। I hope section one clear हो गया होगा आपको, I mean stage one clear हो गया होगा। एक नोट है वो हम पढ़ लेते हैं। The question paper for section first and second अब will be objective type होगा आपका, जिसमें फोर ऑप्शन होते हैं ना, और इसके लिए कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। आपको जो मन आता है, जो सही लगता है सही करो, गलत होगा तो गलत हो जाएगा, आपके सही वाले से कोई भी नंबर नहीं काटा जाएगा, निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो स्टेज वन यहाँ से हमारा क्लियर होता है। अब आता है स्टेज सेकेंड। तो देखो, based on the performance in the computer based online examination, मैंने आपको बताया कि जो एग्जाम है वो आपका ऑनलाइन होगा। अब merit list will be prepared, एक मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और एक ई एडमिट कार्ड आपको प्रोवाइड किया जाएगा स्टेज सेकेंड के लिए। और ये डिपेंड करेगा वैकेंसीज़ की अवेलेबिलिटी पर, और ये डिसाइड करेगा I G C I C G Indian coast guard decide करेगा कितनी वैकेंसी है क्या, उसी के हिसाब से स्टेज सेकेंड के लिए जो मेरिट है वो निकाली जाएगी। साथ ही आपका जो ई एडमिट कार्ड स्टेज सेकेंड के लिए वो प्रोवाइड किया जाएगा। अब स्टेज सेकेंड में देखिए, सबसे पहले आपका जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट है वो होगा पी एफ टी। अब पी एफ टी में क्या होगा वो देख लीजिए। पी एफ टी में तीन चीज़ें होंगी। आपको 1600 मीटर की रनिंग करनी होगी सात मिनट में, 1.6 किलोमीटर इन सेवन मिनट। इसके अलावा 20 स्क्वाट्स सब करने पड़ेंगे, उठक बैठक जैसे बोलते हैं, और 10 आपके पुशअप करने पड़ेंगे। एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे लिखी हुई कि all three test of P F T are to be carried out in continuity without any break, any break will lead to failing the P F T. ये तीनों चीज़ें जो है आपको, तीनों जो एक्टिविटीज़ हैं आपको, तीनों जो एक्सरसाइज हैं आपको, वो बिना रुके करनी है, कोई भी इसके बीच में आपको गैप नहीं दिया जाएगा। अगर आप इसके लिए कोई ब्रेक लेते हो तो फिर आप फेल हो जाओगे। मतलब आपको रनिंग करनी है one point six kilometre, one point six kilometre, इसके बाद ट्वेंटी स्क्वाट्स अप करने हैं, इसके बाद दस पुशअप करने हैं। अगर आप इतना सब कुछ करने में सक्षम हो, आप सब कुछ कर लेते हो, तो आप ऑब्वियस सी बात है पास हो जाओगे। अब नेक्स्ट जो देखते हैं, इसके बाद स्टेज सेकेंड में आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो किया जाएगा कि जो भी आपके डॉक्यूमेंट हैं वो जेन्युइन है या नहीं है, है ना। इसके बाद सी नंबर पे री असेसमेंट ऑफ inconsistent performers, इसको हम छोड़ देते हैं, कुछ खास चीज़ नहीं है ये। अब पॉइंट नंबर डी में देखिए इनिशियल मेडिकल्स एग्जामिनेशन। अब इसमें आपका जो इनिशियल मेडिकल हो जाएगा जिसे प्री मेडिकल बोलते हैं वो किया जाएगा। इसमें देखो होगा क्या, समझ लो इसको बहुत अच्छे से। The medical officer may put the candidates as permanently unfit और टेम्परेरी अनफिट। जो ऑफिसर्स होंगे मेडिकल ऑफिसर्स वो आपको परमानेंटली अनफिट भी कर सकते हैं और टेम्परेरी अनफिट भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको करना क्या है कि अगर आप परमानेंटली अनफिट हो गए या फिर टेम्परेरी अनफिट हो गए तो आपको क्या करना है, जो कैंडिडेट है वो अपील कर सकता है, ठीक है। Finding of the initial medical examination, the appeal medical to be completed within twenty one days. देखो इफ़ परमानेंटली अनफिट, देखो अगर आप परमानेंटली अनफिट हो तो आपको आप एक अपील कर सकते हो और जो कि अप, जो अपील आपकी 21 दिन में आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी। और अगर आप टेम्परेरी अनफिट हो तो आपको 42 दिन का टाइम मिलेगा। 42 दिन के अंदर आप जो अपनी अपील है जो भी है वो आप अपनी कंप्लीट करके दिखा सकते हो कि अब मैं अनफिट नहीं हूँ, अब मैं फिट हूँ। आई थिंक आप समझ गए होंगे कि इनिशियल मेडिकल में क्या होगा कि इनिशियल मेडिकल में आपका मेडिकल लिया जाएगा। अगर आप अनफिट पाए जाते हो, टेम्परेरी अनफिट या फिर परमानेंटली अनफिट, तो भी आप अपील कर सकते हो। टेम्परेरी अनफिट हो तो आपको बयालीस दिन दिए जाएंगे, अगर आप परमानेंटली अनफिट हो तो आपको इक्कीस दिन में वो कंप्लीट करना होगा। इसके बाद कोई चांस नहीं मिलेगा इक्कीस दिन के बाद, और इधर बयालीस दिन के बाद अगर आप टेम्परेरी अनफिट हो तो, ठीक है। डी नंबर हो गया। अब आता है stage second, stage third. Stage second यहीं तक होगा, आपका जो प्री मेडिकल है वो हो जाएगा कंप्लीट। अब आएगा स्टेज थर्ड। अब यहाँ पे क्या होगा कि on the performance of stage first and stage second, आपने ऑनलाइन एग्जाम दिया, आपका जो पीएफटी है वो हो गया, प्री मेडिकल हो गया। अब इसके बाद एक ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और स्टेज थर्ड के लिए एक बार फिर से ई एडमिट कार्ड प्रोवाइड किया जाएगा। जो आपके फाइनल मेडिकल्स हैं वो आपके आई I N S Chilka पे होंगे। और अब वो डिपेंड करता है कि आई सी जी आई सी जी डिपेंड करेगा कि कितनी वैकेंसी है, उसी हिसाब से जो फाइनल मेरिट है वो बनाई जाएगी और उतने ही लोगों को जो ई एडमिट कार्ड्स हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे। अब स्टेज सेकेंड थर्ड में ये चीज़ हो गई, आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा स्टेज थर्ड के लिए। अब सबसे पहला जो काम है वो होगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। स्टेज सेकेंड में भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था, थर्ड में भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। इसके बाद बी नंबर पे है final medical at I N S Chilka. अब जो फाइनल मेडिकल है वो आपका I N S Chilka में किया जाएगा। आगे देख लेते हैं submission of original documents, police verification and other associated forms. अब यहाँ पे जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं, पुलिस वेरिफिकेशन है और जो भी एसोसिएटेड फॉर्म्स हैं वो सारे आपके सबमिट किए जाएंगे सी नंबर पे, ठीक है। अब आता है यहाँ पे स्टेज फोर्थ। स्टेज थर्ड में आपको इतना ही किया जाएगा। इसके बाद आता है स्टेज फोर्थ। अब स्टेज फोर्थ में क्या होगा देख लो, the candidate are to submit all the original documents and verification of all original documents through board, universities, state government will be carried out by Indian Coast Guard. Candidate will be terminated from service if the documents are reported as not genuine by respective board, universities, state governments and criminal Proceedings will be initiated against the candidate. Simple सी बात है, यहाँ तक देखो स्टेज थर्ड तक आपका जो है जो फाइनल मेडिकल है वो हो जाएगा। इसके बाद जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं, पुलिस वेरिफिकेशन, ये सब आप सबमिट कर दोगे। अब स्टेज फोर में होगा जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट किए हैं वो सारे चेक किए जाएंगे, वेरीफाई किए जाएंगे। अगर आप किसी भी समय ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपने जो जो सबमिट किए हैं अगर ये गलत पाए जाते हैं, जेन्युइन नहीं पाए जाते हैं, तो आपको सर्विस से हटा दिया जाएगा। क्लियर शब्दों में यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इस तरीके से ये चार स्टेज में जो आपका जीडी का सिलेक्शन है वो Selection Process आपका जो है वो कंप्लीट होता है। I hope सारी चीज़ें आपको General Duty, Navik General Duty के बारे में समझ आ गया होगा। अब यहाँ पे आता है सिलेबस क्या, कि इसका सिलेबस क्या है। तो सिलेबस के लिए एक अलग वीडियो मैं बनाता हूँ ताकि मैं भी अच्छे से समझ पाऊँगा और उस हिसाब से आपको वीडियो भी प्रोवाइड कर पाऊँगा। तो सिलेबस के लिए यार अलग एक वीडियो बनती है। बाकी General Duty के Selection Process से रिलेटेड अगर आपको कोई और क्वेश्चन है तो मुझे बताइएगा। बाकी आपने अगर वीडियो शांति से ध्यान से देखा है तो मैंने स्टेज वन, स्टेज सेकेंड और स्टेज थर्ड और स्टेज फोर्थ सारों सारी चीज़ें क्लियर बता दी हैं। डॉक्यूमेंट से लेके police police verification, pre medical, final medical, सब कुछ कब क्या होगा सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन आपको क्लियर करना, सेक्शनल कट ऑफ भी क्लियर करना है ना। तो बाकी आपको कोई दिक्कत है, कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में छोड़ देना। बाकी नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो होगा आपका हाँ जीडी के सिलेबस से रिलेटेड, है ना। इसका सिलेबस क्या है और सैलरी वगैरह क्या मिलती है, सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम डीबी उठाएंगे, इसके बाद हम यांत्रिक लेंगे और इस तरीके से तीनों जो वैकेंसीज हैं इनके लिए सारी चीज़ें हम कंप्लीट करेंगे। तो होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, लाइक कर देना, चैनल पे न्यू हो तो ऐसी वीडियोज़ के लिए चैनल सब्सक्राइब करना। Take care, bye guys.